आदर्णिय दर्शक ब्रेंद नमस्कार एवं ओम आदी को बिहानी अविवादन ओम आदी यो ओम आदी सब्द उच्चारणगरी हमी अविवादन गर्शों अविननन गर्शों यसको आफने अर्थास परंपुज गुरुदेव आदी चंद्रयोगी जीवले अविवादन मा ओम आदी प्रयोगर्ने मार्गदर्शन दिनुवाएकोश अईले ता सारे मीचो लागन थालेकोश ओम अर्थात सिर्शस्त स्वर सर्वो परी आवाज अध्यात्म भहुतिक ताको प्रतिनिदी आवाज ओम जस्बित्र इस्थुल सुक्स्म कारण तिने कुरे अटाएकोश यो ओम आ उम तिन अलग अलग अक्सेर्शन जसले एक समस्टी ध्वने निकालेकोश ओम अर्थात ब्रामी अवस्था ब्रामी चेतना ब्रह्मतत्व को उद्गोश ओम लाई प्रणप पनिवाँच ओम लाई इस्वरकोँ आवाज पनिवाँच ता ओम आधी वनेको शुरुवाद् प्रारंब या स्त्री गडेश को बिंदु ता दीन को प्रारंब यदी ओम आधी बाट हुने ओबने दीन पनिटा पक्कई सांधार हुँँच तेसेले हमें यस कारेक्रम मा ओम आधी वन्ने गर्षों रपरंपुज गुरुदेब द्वारा निर्धारित गरियेका आयोजना प्रांब येका सबेच उस्व कारेक्रम मा हमी ओम आधी बाट है शुरु गर्षों तत्रश्टक बिंद। एक पटक याहरु सबेलाई फेरी ओम आधी को अभिवादन गर्दे आउनोस आजा हमी परंपुज आधिचंद्रयोगी जिवले बिगत मा विशेश गरी बिगत का बिविन्न अवसर उत्सब संदर्भ सत्संग आये जना भेटगाट चलफल आधिक्या क्रम मा प्रदान गर्णु भएका उपदेश अम्रित बाडी हरुलाई लियरा आये का शुन। आउनोस ब्यवाहारिक और अध्यात्मेक जिवन मा उत्तिकै उपयोगी हुने मिश्त्रित गुरुबाडी आज रशा स्वाधन गरों शुरुगरों यो पहीलो गुरुबाडी बाटा। जेजे पर्ष हेरदै जानु पर्ष हिम्मत हार्न हुन्ना अली कष्टत हुन्छा नई जिवितेई जलनेलाई यस्ता कष्टको रापले छुनु हुन्ना मेरो सिद्धान्त हो दर्शक ब्रिंद परंपुज गुरुदेवले प्रस्तुत गुरुबाडी आफनो संधर्भमा प्रदान गरनु भयक हो तरा हरेक बेक्ति लाए उत्तिकै उपयोगी रा मार्ग दर्शक किसिम्को छुनु हो जीवनमा जेजे आई पर्ष हेरदै सामना गरदै लड़दै विड़दै आरोह अबरोह चिचोल्दै जानु पर्ष हिम्मत हार्न हुन्ना हार्ना नाउनेता जीवनमा धेरे कुराँचन तरा हिम्मत चाई कैले हार्नोटना जब हामी हिम्मत हार्ष होनी हामरो सरीर मा भयको उर्जा तुरूंते शुन्यवाजर चा मन मा भयको मनोबल तुरूंते हटेर जान चा आत्मबल पनी अरांउच हिम्मत कशेकर सेले हिक्मत ,हिकर संद करें , शाहास , अनेख सपुद प्रभभग घर सो वास्त मा हिम्मत नाई जीवनको प्राणधारा हो परमपुजय गुरुदेव तेसाह quietनाया कि क आपले हिम्मत आरण में होन upset जीवनमा कश्टता हुन छा नहीं समस्या छा नहीं तर जसले आफुलाई जीवितेई जलन तयार गरेओ उसलाई इकश्टका राप तापलेक शरी छुँछे परम्पुज्य गुरुदेव आफनो संदर्व मालेखनों छा म जीवितेई चितामा जलने सादक जीवितेई समाधीमा जाने तपस्वी जीवितेई ब्राम्मी अवस्थामा छुने जीवितेई मध्यरातमा जंगलमा गवरा तपस्या गरने जीवितेई समुद्रर नदीमा वेरा तपश्यागर ने तेस्तो लाई इ बाहेरी समस्या ले किये छोंचन होला तो दर्शक ब्रिंद परम्पुज्य गुरुदेव ले यो महावाडी आफनु साधना को दैनिकी को संदर्वमा लेखनु भायको छा रहसलाई सिभ्धान तको उपमादीनु भायको छा परम्पुज्य गुरुदेव को जस्ते हामरो जीवनमा पनी जीवितेई जलने साहासुनु परछा अनि जीवितेई जलने ततपरता भायपची सानतीना कष्ट रापतापले हामिलाई छुँदेई दर्शक ब्रिंद ओमादी गुरुबाडी कारेक्रम्मा फेरी एक पटक्या ह घरलाई ओमादी को अविवादन गर्देई और को अर्था दोस्त्रो गुरुबाडी तर्फामी अगी बड़ो मा क्रिपया अजुरारु सवै संग आगरह गर्द छुकी मेरो यो कुण्ज पनी संसार को रश्वयम मपनी जगत को हुँ मा पुत्रत मातापिता को हुई न तस सर्थ सवै बस्तू चीज साजा हो सवै को ओमादी गुरुबाडी कारिक्रम हेरी रनवाय का दर्शक ब्रिंद आजको स्रिंखला मा हमिले परंपुझ गुरुदेव ले आफनो साधना को कर्त्रित्व व्यक्तित्व का संदर्वं मा कथिये का रचिये का गुरुबाडी हरु पर्खरे वाचन गरिये कु गुरुबाणी मा पुज्य गुरुदेव लेखनों छा कुने इपनी बस्तु मेरो चैना वेना बिशाल त्रिगजुर शिवालाय बनेको छा ओम आधी कुण्जको आस्त्रम छा मोक्षधाम जो दर्जनोर उपनीमा निर्वान हो दैछा मंदीर हरुचन परंपुज्य गुरुदेव ले केवल 11-12 वर्षक कुम्वेर मा आविस्कार गरनुबैका इस्थापना गरनुबैका निर्माण गरनुबैका संपदार दरवर हरुचन ती सवे मेरा होयनन योत साजा हो, समास को हो, प्रकृति को हो, परमात्म को हो, तिमरो पनी हो, मेरो पनी हो, सवे को बन्न यो बनने साहस केवल सतकुरुस लै, केवल महततपस्वि लै ओन्स प्रस्तुत गुरुबानीमा और कुय उटा बाक्य जोडनु revival मा चोरोता मेरा मातापिता को हीना जगत को हुँ अनि इबस्तु का मेरो हुरा ता कसाई लाई कुने प्रकार को संका, संसय या कुने पनी प्रकार को संकालू द्रिष्टी नराखनावाले अपील गरनुवाई को सु ता दर्शक ब्रिंद योहो महापुरुसको बिसेस्ता ता अउनोस प्रस्तुत गुरुबाडी ले मनन गर्दै अब अगारी हामी पाईला चालाउं अरको गुरुबाडी स्त्रमडगर नका लागी मसंग ध्यान का अनेकों खाका छन त्यसलाई जीवन तता दी हुँ बहु उतार्न भाब बुजने ब्यक्तिको मलाई खाचो छा दर्शत ब्रिंद प्रस्तुत गुरुबाडी परम्पुज गुरुदेव ले एक बेटगाट को क्रम्मा यो कारेकरण को प्रस्तोता मस्वयम लाई लेही दिनुबाएको गुरुबाडी हो परम्पुज गुरुदेव ले ध्याण का अनेकों बीदी रचनागरव बायेकों छह ध्याण को येवटा बीदी जो रिशी चेतना बाटता जन्मींज तेस्ता दर्जनों हैना सैयों हैना पुज्य गुरु देवुले हजारों सहस्त्र अनेकों ध्यानविदियरू मसंगत्छन बननु बायकोच्छ और अईली सम्मा दर्जन बन्दा बड़ी ध्यानविदियरू आमिलाई दीश सकनु बायकोच्छ उहाले प्रस्तुत गुरुवाणि मा आफनो भाव बेक्तगरून बायकोच्छ कि कुस्च प्रकारको प्रकारको प्सुमको कुन प्रकृतिको कुन तत्वको या कुन बिजाक्सिरको अनि कुन आसयेको कैलाई इस्ट धेयमानेर बनायेको कुन प्रारूप धंग शुरूप को ध्यान होत्यों बुजने बेक्तिको मलाई खाजू छे हामी प्रयास गर्द इछो मस्मेंपरी प्रयास गर्द छो परम्पुज गुरुदेव को इसारा सांकेति कुन छे लाक्षिनडी कुन छे बिम्भात्म कुन छे अडुमा बिभू अटाई दिनों छे जस्तो की महले प्रयोग योगा कोर्स बनने दिन्नुबायक शे त्यहां कती सेकेंड कसरी मंत्र उच्चारण गरने कुन आसन कती मिनेट लगारे गरने प्राणयाम कसरी गरने बसने कसरी पल्टी ने कसरी कुन मंत्र प्रयोग गरने एक एक निर्देश महले ने दिनुबायक शे तेसमा ध्यान पनी छे प्रत्याहर पनी छे आशनरू पनी छे प्राणयाम पनी छे तो यह अशामान्य कारिय हो जो की परम्पुज गुरुदेव ले गर्दय आउनुबायक शे तो दर्शक ब्रिंद बास्तम्मा बभिष्य महामे आसा गरों परम्पुज गुरुदेवले हजारों प्रकार का ध्यान का बिदी पैकेज, कैपसूल तर ध्यान का खाका हरू हामिलाई दिन होने जह आउनोस औरको गुरुबाडी हामिफेरी स्त्रवण गरो समर्पण भित्र मेरो हर खुसी लुकेको सत्य तत्य हो तर समर्पण सुद्ध प्रेमभा भित्र डुवेको उनुपर जह वास्तम्मा समर्पण ने गुरु तत्व को प्रशाद जहां गुरु चेतना होंच जहां भगवद चेतना होंच जहां इस्वरिय चेतना होंच जहां रिशी चेतना होंच जहां बैदिक चेतना होंच त्यहां समर्पण चाईज धर्मा कर्मा अध्यात्म साधना योग ध्यान बिना समर्पण एक पाईला पनी अगाडी बढ़ देना त्यसेले परंपुझ गुरुदेवले इस्पष्ट लेही दिनु भायको छा कि जती तिम्रो समर्पण तेती नहीं मेरो खुसी अर्थात समर्पण को डिगरी रा मात्रा अनुसार पुझ्य गुरुदेव को खुसी निर्दारी तुम्गो रहा जै रयो सत्य तेसेले वहाले आमिलाई लाक्षणिक रूपले अपील गरनु भायको छा कि समर्पण बढ़ावू समर्पण बढ़ावनु नहीं मेरो खुसी को माना कुने जै तर समर्पण स्वार्थ समर्पण प्रतिफल युक्त समर्पण कुने व्यपार जस्तो उनुह दै न कि सुद्ध प्रेम्भावले निश्वार्थ समर्पण उनुपर छा तेस्तो समर्पण ले मलाई बढ़ी खुसी दीन छा वनने संकेत प्रस्तुत गुरुबाणी बाट उजागर बायको छा समर्पण पुझ्य गुरुदेव को व्यक्तित्व, कृतित्व, तपस्या, साधन, कर्तित्व आधिको सेरोफेरो मा रचियेका अविवयक्त गरियेका गुरुबाणी हरु प्रस्तुत गर दैछुब आउनोस अगिल्लो क्रम्मा अरको त्यस्तेई पुज्य गुरुदेव आदिचंद्रयोगी जिव संगस संदर्भ जोडियेकु गुरुबाणी हामी स्त्रवण गरो मेरा हर लक्स्य तिमी बाटा सुरू हुदेई अन्तिम गन्तव्य सम्मा तिम्रेई साथ हुदेई पून हुद्चन तर्शक ब्रिंद परंपुज्य गुरुदेव ले हामिलाई प्रस्तुत गुरुबाणी मार एउटा रहस्य खोली दिनुबाएकु से त्यों रहस्य क्यों हो कि सम्मंद को तार्त हो तिमी हामि संगा जोड़िये को से तर तेसको स्वीच अन्गरने काम से तिम्र हो अर्थात जिग्यासु भग्त शिष्य सादक कुझ्य गुरुदेव को आसाय के छबने मेरा सवई लक्स्य हरू तिमी हरू सिष्य जिग्यासु भग्त आगन्तुक या समर्पित निष्ठावान आदी हरू बाटा पूर्णा होने चे तो जती हामि उच्च चितना लाई साथ दिन चो हामि आफनो चितना लाई पनी उच्च ता तर्फल लई जान दाई जान चो पुज्य गुरु देव ले लक्स्य को पूर्णता मा योगदान गरने जिम्मेवारी सिष्य हरू को भग्त हरू को जिग्यासु भग्यासु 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 भग्य अगाडी बढ़ने हो बने हामरो माध्यम बाटा सद गुरू हरूले आफनु लग्से पूरा गर्चन जस्तो की श्री राम भगवान ले रामण संग को युद्ध मा एकले लोडनु भायना बादर लाई, लोखर के लाई, हनुमान लाई अने को अरू जंगल का प्राडी हर लाई, अनि अयद्यवासी सवैलाई, जो जो आउंसन आफुसन समाईतु नती सवैलाई उद्ध का अंग बनाई दिनु भायना हरेक सामान्य आत्मा बाट जीब बाट अपने आफनों लक्से पूरा गर्णु भायना यह हो महापुरु सरुप कोशल, ता परंपुज्य गुरु देवले यह कोशल प्रस्तुत गुरुबाणी मा उजागर करनु भायको सा दर्शक्रिन, अबको क्रम्मा एस्ते-स्ते अरको एउटा गुरुबाणी हमी स्त्रवण गरों तीमी भित्र सल्कियेको त्यो अन्योल पूर्ण संका को दियो मेरो चिता जलावने अगनी नवनोस। गलत संकाले तिखारियेको मस्तिस्क अटूट संबंध टुक्रियावने दार नवनोस। कारेक्रम हेड़देर गर्णुबहेका आधने दर्शक ब्रिंद सारेन इस शरल किसिमको इसपष्ट किसिमको गुरुबाणी हमीले बर्खरी वाचन गरेगा देखायों सुनायों। परम्पुजय गुरुदेव आधिचंद्रयोगी जीवल एकनोंचा कि शंकाले भरियेको दिमाग दारीलोंचा तियो धारले अटूट संबंदर लाई गिल दिन्चा टुक्रियाई दिन्चा अर्थात सिमाना बात काई दिन्चा त्यस्तो नह सामरो बीचमा बनने वहाले अ करदेई अपेक्षा राखनवायकोष तेरे मांचेको मनमा कसे प्रतिपनी संका जली आलचा बली आलचा शंका रुपी भूसको आगो शलकीन्चा अन्निवन टाइम लागचा समय लागचा परम्पुजय गुरुदेव हमिलाई जस्कावन हुँचा कि गलत संकाले जब दिम मन्द पिछे संस्था संस्था मा संगठन संगठन मा शमिती शमिती मा शमुदाय शमुदाय मा पालिका पालिका मा विश्व विश्व देश देश मा आज बली यो देखिये कुछा तेसेले तो होला गीताले पनी लेक्षा संसयात्मा विनश्यती शंकाले विनास गराउँच बिनास को बाटो यादी कुनाई छावने देरेई छन एक निकाई नहीं बायांकर बाटो हो संका तेसेले वरम्पुज गुरुदेप पनी अपील गरनोंच आसा राखनोंच कि वहाँ प्रत्वी हामीं शंकाले नहेरों जिग्यासाले हेरों यू आसा राखनोंच कारेकर्म प्रस्तो ताक। वहाले जिग्यासाले हेरों यहाँ सबद प्रयोंगर नंभएकुज है ना ? तरह जयले पनी महापुरुष लाई, सथ्पुरुष, आध्यात्मिक चिंतक लाई, सथ्गुरु हर लाई, बिनंम्र जिग्यासाको भावले तेई कुर्या गीताले लेहे कुछा उपदेख्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिने स्तत्त दर्शिवी शेवागरदेई शंका रहित र कपट रहित प्रस्ण अरु राखनु परसरे सद गुरु लें तेशेले ये गुरु बाडी को आलोकमा आमी जीवनमा युडा बानी बसाओं कि कसे प्रतिपनी कपट युक्त प्रस्ण न गरों संका युक्त द्रिष्टी न राखों ता मनन गरदेई आउनोस अरुको युटा गुरु माडी हामी स्त्रवड गरों हजुर हरुको सभाव मा साधक्ता पूर्ण परिवर्तन होस अरुको भावना को सदै सम्मान होस सबै बंदा उत्तम आफु है न शत्चा अरु र गलत चाई आफु बनी सोजा एक बालक जो सदै हर कुरा जीवन मा खोच्छ त्यस्तै हर कोईलाई अपरिचित्र हर भस्तु नया बने आफुलाई बालक जाई परिकल्पना गरा परम्पुज्य गुरुदेवले प्रस्तुद गुरुबाणी मा जीवन भर आफुलाई बालक बनायारा बाचन सीक बनने सुत्र दिम बायकोच तपाई आमी छिटे बुडो होंचों अचार छिटे तन्नेरी होंचों परन्पुचे गुरुदेव प्रस्तुत गुरुबाणी का माध्यमबाटा हामीलाई आप प्रतीक लाईर हर एक बिक्ति लाई यो सुध्र प्रदानगरिये को सह की बालक जही बनो गलतिorial आफनो खुशी चैंआ अर्काको गुणचैं अर्काको दोशसे आफनो बने सोचों ton i also प्रतिस्पर्दां को जगत्मा भुतिक जगत कोcha प्रतिस्पर्धां आमा nova शेतत ना उन्ंपनी सक्सतर अध्यात्म माय में क्यों ने प्रम्फ जथ्य गूरतिस्टी सबग्ंजके परम्पुज्य गुरुदे प्रस्तुत गुरुबाणी मा लेखनु हुँँछा कि बालक ले परीची थोस याद अपरीची थोस नानीबाबु केटा केटीले सबयला आपनु मान्चनु आइपनी तेस्तेई बनना सको तो यो सुत्रा हमरो जीवन मा हामी ग्रहन गरना सको यह अब्यासा का साथ हमी कारेगरम को उत्रार्द माचनु दर्शप्रिंत आजा हमी यहर लाए युटा सानो योगा अभ्यास माल लए जान देचु आउनोज अबको करम मा सीकों बुजों जानो राभ्यास गरों युटा योगा अभ्यास अधिने दर्शप्रिंत आज हम अजुर अरलाई सुरिय वेदन प्राणयाम का बारेमा बीदी फाइदार सावदानी अरू पताउं दैश्मु उनता बिगत श्रिंखला हरुमा पनी हमिले यो प्राणयाम देखाई सुनाई सिकाई सके काच्छु तर ये तिखिरा जाडो को म जाडो मा ताथो चाइन चाइन ज उसमा चाइन च ते वर गांबीठो लग्षा शुरिय ता सुरिय वेदन प्राणयाम ले आमरो शरीर मनमा उरजा थपछा उसमा थपछा ताथो पन ज्यानो पन थपी दीजु ता जाडो मोशमा अवस्य गरन परने लो ब्लोड प्रेशर न निम्न रक्त चाप उने अरलाई पनी उपयोगी उने, बाकी सभेलाई काम तर लागी आल छा, र विशेश गरी सुस्त, मन्द, अलची, आलश्य, प्रमाद उने अरलाई यो प्राणायम जने उपयोगी छा, ता आउनोस पहली बिधी हेरों, सिकों, जानों, बुझों, अनि फ बेट खाली उने परछा, कम से कम खाना खायको तीन गंटा, बिती सकेको उने परछा, या दियूशो या बेल का गर्न उन्छा, अनि यो खाली पेट मा, सफा बातावरन को बीच मा, आमी टाक का बस्षों, र दुई हात मत दे, एक हातलायम तो ही प्राणायम मा, आमी प्रव अरेको मुद्रामा, एक हातलायम, माचने बायाहात प्रवेक गर देशों, टाक का गुणा मा राहे दीने, ज्यान मुद्रामा, इसको छुट्टे फाइदाच चनदेछ, यो फाइदा को बारेमा, हमीले याहर लाइ देहाई सके काच, आगामी दिन मा पनी फिरे देखाऊने प्राणायाम अभ्यास मा अब हामी प्रयक गर देशों ता एसरी दाइने हात लाई नासी का छेत्रमा लाई जाने रहा दू दू याउला लाई चोरी याउला रा माजी याउला एसलाई एसा ही छोड़ी दिनु बंदा याँ ट्यक निदारमा छुई राखे पाछी एसले लाई छोपी दिने धाकी दिने रदाइने नाग बड़ा सर रा सांस लिने पूरा सांस ली साके पछी ताव को निवर्यार सांस बित्रही रोके राखने कौती बर राखने जती बर सकीन चाती बर राखने अनी विस्तारे टाव को उठाऊँ दे बाया बाता सांस लिकाल दिने तो दर्शक ब्रिंद बीदी रामर्सवाग जाननु परने उंचा दाहीने बाता सांस बरने लाम मों समय रोके राखने बाया बाट निकाल दिने बाया बाट देबरे बड़सास न लिने पुना दाइने बाटे लिने अधिकतम छमता अनुसार रोकने बाया बाट निकालने फेरी एक पटक दर्शक ब्रिन सुरिय वेधन सब्द आफईले बयान गर्छा कि सुरिय वने को तातो नियानो उज्यालो प्रकास पुन्ज रो वेधन मने को पार गर्नुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ तलता को चीशोपन को प्रतिक हो बने दाहिने नाक्षाई तातो पन उस्मा को प्रतिक हो तो जाडो मा सुरिया वेदन चमतकारी हुँँछ फिरी गर्मी लागी सके पेछी आमिला चंद्रवेदी प्राणयां प्रभापकारी हुँछ बीदी यहारले पक्येपनी बुजी सकन बायोला दाहिने बड़ा सास पूर आली ने लाम समय रोकने कती बेर सके को चालीस सेकंड पचास सेकंड एक मिनेट डेढ मिनेट कती सकीन सा अधिक्तम समता अनुशरू रोकेर राखने रोकेर राखदा जालंदर बंद लगाऊने ताकी बीत्र को बायु तुरुनत शीरमा चड़े राणन जाऊस अनि सास चेंड पोखे राणन जाऊस एक्सिन रोकने तरह यो बंद को अरके महत्तो सामी चर्चा गरते छो अनि विस्तारो जबा हमी स्वास छोड़न तयार उंचो टाउको उठाऊं दे बायानाग बड़ा सरर रा सास निकाल दिने तेसको फाइदा दर्शक ब्रिन पईलो फाइदा तयले चीशो पन बाटब चीशो बाटब बचन सवेग्वाज सुर्या वेदी प्राणायम ले दिने अनेकों फाइदा हरुमा दोसरो यसले संकल्प अठोट छमतालाई बड़ाउंच इच्छा सक्तिलाई बड़ाउंच इने मने सुर्या सक ब्रिद्धी उन्छा मात्रामा ब्रिद्धी उन्छा तेस्त्रो चाहिं यसले हमरा बंद भयका नस नाड़ी अरलाई खुलाई दिन्छा जोव थो रक्त चाप लाए संतुलन गर्चाल नियून रक्त चाप बयका लो ब्लोड प्रेशर हुने अरलाई धेरेने फाइदा गर् आखी सबयले गर्न सकने उन्छा गर्न नहुने नसकने बनने चाहिं छाइना औरको महत्तोपुन फाइदा सुर्यवेदी प्राणायम को क्यो बने दाहिने नाक को संपर्क बायामस्तिस्क हसंग हुन्छा आपर बायामस्तिस्क मां चाहिं तरक गणीत विज्ञान तबायामस पुस्तिष्क का छेमता हरला यहले जगाय दिन छा, गनितिय छेमता को व्रिद्धी उन्छ, मानसिक तरक वितरक छेमता को विचार सिलता को यहले विकास गरद छ, तेसे गरी इसले रगत मा निखार लियांच, सफा बनाऊंच, रगत सफा बयावेशी सरीर को संपूड प्रण प्रणायां गरोड़ा एक पटक फेरी बीदिया रलाई मा बंदेचु ता सजीलो संप बसने एक आतलाई ज्यान मुद्रा मा गुणामा राखने और को आतलाई नासिका मालाई जानी दाइने नाग बड़ा सांस बरना सुरूगर ने ताकी बायान आग बंदर ओस लाम अधिक्तम सांस बरी सके पछे रोकी दिने रोकुंजल जालंदर बंदर लगायर एसरी टाव को निवर्यार राखने अधिक्तम रोकी सके पछे बायान आग बड़ा सांस फ्याल दिने दर्शक ब्रिंद के सावधानी अरूपनी चान कि ब्लोड प्रेशार बड़े को बिला देरे बेर यो प्राणायम गरनू उदैना नौने बित्ति के 400 शरीर ले तुरूंते न गरी हालने अलिकती दवड धुप गरे रा वाम अप गरे रा के गतियोग गरे रा जरीर माचान उर्जार गर्मिके बड़ार यो प्राणायम गरनू ऊधा़ हिस्थ नौने ब्रेको पेठ्म गरनू बायना वहखर है अप्रेशम भायको चा वन्यपनी गाऊपूरा निकोनन आवाजसम में प्रणायम हरू र यो प्रणायम पनि करना भैना, और अनि माइगरेन भायको अवस्थाम आधा टाउको दु fox निजोन समस्या आउँछी पिनास, त्यो अवस्थाम पनि यो प्राणायम न गरदा या थोरे मात्रामां गरदा या वीज्यको शल्लामा गरदा छें फाय दापकस तो दर्शक बनिंदð जाड़ों को कुशेली रिशी मुनिले हमिलाइल दिन वाइक को कुशेrau गलों प्राणायं अवश्य गरों निरंतर गरों प्राणायं जस्तों उपाहार्त यू संसार मारू के पनी छाईन सुर्या वेदन प्राणायं को कुशेली टक्रयाऊ neut puleng आजकलागी योगभ्यास एती में आधने दर्शक्प्रिंद इनई सामगरी विशेवस्तू रपरंपुज गुरुदेव आधिचंद्र योगी जीवले प्रदानगरुन वहेका गुरु बाडिहरुको साथमा कारेक्रम लाई बीट मारने बेला वैसे के कुछ है यहार कुछ समय योग माय रहोस् तो पहाँ हमरो जिन्दगी संदई बाल्यकाल को जस्तो कपट रहीत संकार हीत संसय रहीत हशीलो खुशीलो मिजासीलो रहोस् यही कामना गर्दे आजको कारेक्रम माटन विदालिंचु नमस्कार ओमादी अब तो अबसा खुशित खिरित मान विदा है झाल